Hello everyone, welcome back to my channel beauty of nature at home. आप देख रहे हैं ये मेरा Neon pothos जो कि इतना लॉन्ग हो गया है और इतना लेंथी हो गया है। इसको मैं आज करूँगी कटिंग। मुझे तो बहुत ज़्यादा डर भी लग रहा था, कर रही हूँ मैं, इतना लॉन्ग हो गया था वो, और थोड़ा दुख भी होता है कैसे करूँ मैं इसको कट ऐसे बोलकर। तो कट तो करना पड़ेगा क्योंकि और बुशी होगा। आप जितना इसको कट करोगे उतना वो उतना ज़्यादा ग्रोथ करेगा और उतना जल्दी बुशी भी हो जाएगा। देखिए आप नोड एरिया से आपको कट करना पड़ेगा, सिंगल लीफ वर्क नहीं करेगा, सिंगल लीफ में रूट्स नहीं आएंगे। जहाँ पर थोड़े थोड़े रूट्स या फिर थोड़ा थोड़ा नोड रहेगा ना, वहाँ से आपको कट कर देना होगा। ये देखिए मैंने फर्स्ट कटिंग कर दी है मेरे प्लांट की और मैं इसको रख रही हूँ। और मैं इसको थोड़ा सा पानी में ग्रो करूँगी और थोड़ा मैं मिट्टी में भी ग्रो करूँगी क्योंकि मुझे आ, दो दो पॉट नहीं है, बहुत ही ज़्यादा लीव्स मुझे मिले थे नोट के। तो मेरे पास मैं सोच रही हूँ थोड़ा पानी में भी ग्रो करके देखूँ और मिट्टी में भी ग्रो करके देखूँ। मैं वैसे तो मैंने बहुत सारे ग्रो किए ही हैं, कुछ नहीं होगा। आपको बस नोड एरिया से एक एक लीफ, सिंगल लीफ से मैं करूँगी उसको propogate, क्योंकि बहुत सारे प्लांट्स होने वाले हैं। ऐसा ही बुशी होने वाला है मेरा नेक्स्ट प्लांटर भी। देखिए कितने सारे हो गए हैं और मैं देख रही हूँ कहीं कहाँ तक मैं कट करूँ ऐसे लॉन्ग। यहाँ पे आप देख सकते हैं, देखिए लीव्स नहीं है वहाँ पर। आप भी देख सकते हैं अगर आपके पास लीव्स झड़ना स्टार्ट हो गए हैं तो इसको पहले आप कट कर लीजिएगा। ये देखिए मैंने लीव्स नहीं है वहाँ पर, तो मैं यहाँ पर से कट कर रही हूँ। मैं देख रही थी कि आपको दिख रहा है या नहीं। देखिए फर्स्ट नोट छोड़कर जहाँ पे लीफ है वहाँ पर छोड़ के नेक्स्ट नोट वहाँ से भी लीफ आएगा और नेक्स्ट नोट में भी लीफ आएगा। ये देखिए मैंने कट कर दिया है, इतना लॉन्ग, देखिए इतना लॉन्ग मिल गया है मुझे। और ये देखिए ऐसा है, और वो भी देखिए कैसा लगी हो गया है, इसमें भी लीव्स कम हो गए हैं, तो मैं इसको भी कर दूंगी कट। देखिए मैंने जो लीफ है वहाँ से छोड़कर नेक्स्ट नोड को कट किया है, क्योंकि वहाँ से भी आएगा एक लीफ और यहाँ से भी आएगा एक लीफ, तो दो दो स्टेम हो जाएंगे आपके। ये देखिए मेरा कितना प्यारा लग रहा है। अभी इसको थोड़ा क्लीन भी कर लेंगे हम लोग, थोड़े लीफ डेड लीव्स होते हैं उसको निकाल लेंगे। और ये देखिए कितना बुशी है मेरा प्लांटर। ये इसको भी मैंने ऐसे ही तैयार किया था, आप देख सकते हो मैंने कैसे तैयार किया है इस वीडियो में। और आपका अपना प्लांटर भी ऐसे ही तैयार कीजिएगा। इतना प्यारा, मुझे तो मेरा फेवरेट है Neon pothos, गोल्डन pothos सभी भी। देखिए मैंने कट कर दिया है इसको। अब बनाऊंगी मैं दूसरा प्लांटर। पहले मैं इन सब की कटिंग्स को, आपका अगर एक्स्ट्रा लीव हो तो वो निकाल कर आप पानी में डाल दीजिएगा। देखिए मैंने एक एक लीफ को पानी में डाला हुआ है और मैं डाल रही हूँ अभी। इसको भी अच्छे से बुशी कर दूँगी मैं। और जहाँ पर भी एक एक लीव है वहाँ से और एक लीव आना स्टार्ट हो जाएंगे और बहुत ही जल्दी आपका प्लांट वन वीक के अंदर रूट्स बनना स्टार्ट हो जाते हैं money plant के अंदर, क्योंकि बहुत ही फास्ट ग्रोइंग प्लांट है। आपके पास ये सिर्फ स्टेम है तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इसका रिज़ल्ट बताऊंगी, क्योंकि मेरा और एक वीडियो बन रहा है सिर्फ सिर्फ स्टेम की, कैसे हम इसको रूट्स और लीफ लाएं, ऐसा बोलकर एक वीडियो मैंने बनाया हुआ है और बहुत ही जल्द उस आपको तक पहुंच जाएगा वो वीडियो। ये देखिए मैंने तैयार कर दिया है मेरा एक प्लांटर जो कि है पानी के अंदर, बहुत ही प्यारा है, देख सकते हैं आप। ये देखिए मिट्टी के अंदर मैं उसको लगा रही हूँ। आपको कोई भी पेंसिल वगैरह या फिर हम उंगली से भी कर सकते हैं, मुझे तो उंगली में ही मैं करती हूँ और पेंसिल में थोड़ा मुश्किल हो रहा था करने के लिए। आप देखिए मैंने ऐसे ही एक एक लीफ अंदर मिट्टी के अंदर डाल दिया है। मिट्टी में मैंने सॉयल और कोकोपीट डाला हुआ है। आपको अगर money plant की ग्रोथ बहुत ही फास्ट चाहिए तो आप इसको कोकोपीट में लगाइएगा, बहुत ही फास्ट ग्रोथ करेगा, क्योंकि कोकोपीट बहुत ही लाइट होता है और रूट्स बहुत ही फास्ट ग्रोथ करेंगे और जितना रूट्स को एयर मिलेगा ना उतना जल्दी फास्ट ग्रोथ करेगा आपका प्लांट। कोई भी indoorplants में आप कोकोपीट ज़रूर यूज़ करिएगा, बहुत ही अच्छे से रहेगा कोकोपीट। थोड़ा कम, मैंने 25 केजी को 300 रुपीज़ में लिया था कोकोपीट और बहुत ही सस्ता है यहाँ पर। तो आप ही पूछिए अपने गार्डन गार्डन सेंटर में, तो जाकर पूछ लीजिएगा, बहुत ही सस्ते में मिल जाएगा कोकोपीट। कोकोपीट वन फोर्थ रेशो में डालिएगा, कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। थोड़ा सा कोकोपीट मिट्टी में रहने से लाइट हो जाता है, तो आप कोकोपीट यूज़ करिएगा। ये देखिए देखते ही देखते मेरा प्लांटर कितना बुशी होता जा रहा है। एक्स्ट्रा लीव अगर हो तो प्लीज़ निकाल दीजिएगा, क्योंकि वो लीफ थोड़ा एनर्जी लेगा तो रूट्स आने में थोड़ा दिक्कत होगी, तो एक लीफ रहने से ही अच्छा रहता है। ये देखिए ऐसा है मेरा प्लांटर तैयार हो गया है। इसको भी मैं दो भाग में कर रही हूँ।
और ये देखिए कितना अच्छे से बहुत ही जल्दी से मेरा प्लांटर्स तैयार हो गए हैं और मैंने इसमें कोई भी खाद यूज़ नहीं की है क्योंकि रूट्स नहीं है तो खाद डाल के क्या फ़ायदा। तो जब रूट्स आराम से हो जाएँगे तो सीवीड का पानी का खाद दे दीजिए। आप indoorplants में लिक्विड फर्टिलाइज़र देंगे तो बहुत ही अच्छा होगा, या फिर होममेड लिक्विड फर्टिलाइज़र भी दे सकते हो आप। वेजिटेबल वाटर या फिर वेजिटेबल का पानी जो वन डे रख सक रख कर दे सकते हैं आप, बहुत ही फास्ट ग्रोथ करेगा। और ये देखिए मेरे प्लांटर्स सारे तैयार हो गए हैं कुछ ही देर में और वन मंथ में ये मेरा प्लांटर हो जाएगा रेडी और उसमें न्यू ग्रोथ भी आना स्टार्ट हो जाएगी। मेरे तीन प्लांटर्स बन के तैयार हो गए हैं। ये देखिए मेरा ओल्ड प्लांट और इसके साथ ही मैंने पानी में भी तैयार कर लिया है और मिट्टी में भी तैयार कर लिया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट कर दीजिए और जो न्यू है प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। बाय, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।